हेलो माई दियर स्टूदेंट्स वेलकम तो यू आल इन प्रीट एजुकेशन ते आज इस वीड़ा देवेच असी तो डेली लेक्या है हाँ अब लास एट्थ जेडा साइंस दा न्यू चैप्टर चैप्टर नोबर 12 न्यू बुक दा चैप्टर नोबर 12 सम नेच्रल फिनॉमेना इस दिया सी बैक एक्सरसाइज सौल करांगे जी ठीक है जी ओके ते वीडियो ते नमे चैनल ते नमे हो ता मेरे चैनल सब्सक्राइब कर ते अपने फ्रेंजना ज़रूर शेयर करो ते चलो वीडियो ने शुरू कर देया अपना सब्सक्राइब एक्सरसाइज देखांगे ते सारे कोश्चन सॉल्व करांगे ठीक है जी ता चलो हां जी स्टुडेंट्स असि आगे हाँ अपनी ब्लैंग ते फ़स्ट वेच्ट एदेवेच्छ है जी पिल दा बलंक्स त फ़स्ट कोवेट 90 इस आप डैस डैस्ट के डैस्टीज इसा पैंडेमिक ठैक है पैंडेमिक नेच्स्त एस अन रबिं तो बोडिज भी जेट large population in a particular area it is called endemic next sorry endemic epidemic next air in motion is called wind next an uncharged body can be charged by charged body okay next true false so our first true false cyclone hurricanes and typhons are tropical storm again you are true next during lightning and thunder we should stand under a tall tree or an electric poles aka falls okay next lightning conductor is used to save tall buildings and towers from lightning aka you got true next the speed of wind is measured by seismograph aka you got false cousin and a nanometer general next do not use umbrella during lightning aka you got true okay next child yeah and the next step in a mcqs multiple choice questions choose the correct answers johi calo first which of these are epidemic epidemic in dingo we have swine flu call area you guys are right yeah next it is not an epidemic but a pandemic to get them in dilly and the option of a COVID-19 it is pandemic next step of the third the frequency of earthquake is measured by by seismograph okay what instrument is seismograph next charge charge is produced transfer by electrons a option electrons next during lightning and thunder we should take shelter inside a building okay inside a building next the next day match the correct alternatives from column two with one okay columns what happened okay first in 2020 the pandemic that hit in a whole world those that are those that are bdkd pandemic disease ic keysegi corona d option okay upon match week hours a day but a person numbering card this is next cyclone hit resign 2020 20 केड़ा या साइकलोन उनकी केंदेने आपाँ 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 नेक्स्ट वन तू चार्ज क्लाउट अप्रोच इच तुगैदर इट कॉस इट कॉस लाइटनें ठीक है भी आप्शन स्वरी भी है लाइटनिंग थर्ड और फॉर्थ इस उसे रिटेक्टर चार्ज बॉर्डि एदा की आऊगा ए होगा ऑफ गोंड लिख इलेक्टर स्कूप ठीकां थिफंथ फिस पॉइंड इंसाइड अइंसाइड गर आर्सक्विक औरिजिनेट्स थी कंदेने हाइपो सेंटर ठीक है हाइपो सेंटर ही यह अपने बुद्धेने यह पाट दिवेच को यह वर वर इपिधामिक हनदा की यह तो हम आपनी बुक्त देविच्ट की अप लगाएं या थिस भी अपनी बुक्त देविच्ट लगा लगारें ऑन जैसे दिखांगा ठीक है ता चलो सब्सक्राइब तो सखी काना अपिडमिक दे बास्ते अपने पीज नंबर 153 दे चल जाना भुक करें ठीक है मैं 153 पीज दे लाके चल ना भुक कुदी स्टार्टिंग वला जड़ा पीज चैप्टर दे स्टार्टिंग दा पीज ठीक हां जी आप आ गाएं आ आपा यह स्पेज दे जड़ा की दिथे लिख्या होया है 12.2.1 एपिडमिक ठीक है इतों आप नीचे शुड़ा करांगे पहला पहला एपिडमिक इस रैपिड सप्रेड ओफ डैजीज अमंग अ लार्ज नंबर आफ प्यूपल इन गिवन पापुलेशन ऑफ गिवन एरिया फोर शॉट टाइम ठीक है शॉट टाइम इत्दाक लेकल है फिर नेक्स्ट आप लिखांगे एग्जामपल लेखके आपा देंगू लेख दांगे स्वाइन फ्लू लेख दांगे चिकन को यह लेख सकते हैं आप आप जा कॉलरा लेख साने कोई आप दो लिखांगे आपा टेङुंगु एन्फॉन प्लू एक्जांपल ठीक है नेक्स्ट कॉश्चन देखने हैं आप आपना हम्जे बच्चे वो साड़ा नेक्स्ट कॉश्चन है अब वाट इस वेंड सोरी डिफाइन्वींड विंड की हुंदी है आंसर आप लिखांगे moving air is called wind जा फिर अपर लेक्सा दे motion in air is called wind ठीक है अपर इदा भी लेक्सा दे moving air is called wind as your choice तू सिखे में लिखना चाहूं दे हो next आपने को लाम दा third question where do cyclones originate which hit the west cost in India ठीक है एदा की answer होगा in arabian sea in arabian sea fourth अपने को लाइगा name to method to charge an uncharged body charge uncharged body नो charge करने दो methods लिखने आपा फॉर्स्ट आप लिखांगे by rubbing next by electrostatic induction by electrostatic induction ठीक है next आपने को लांदा फिफ्ट डिफाइन एपी सेंटर ठीक है एपी सेंटर नों अपर डिफाइन कारना है या ते एपी सेंटर भी आप देखने है साथी बुक देविच किते question देडा की answer है अपा ता नों ठीक करवाने है जी ते तुसी की कारना है तुसी पेज नंबर जस्ट वेट मैं देख लामा कि में पेज नंबर ते आप ठीक किता है हां जी पेज नंबर 159 निकालना है बुक किदा आप अभी चाल देवान 59 पेज नंबर थे तो लेट्स गो हां जी पेज वान 59 पेज नंबर थे आपा आणके आप जड़ा की स्टार्टिंग दा लेफ्ट साइड देड़ा पेर आया उत्तो शुरू करेंगे दा आतों दा पॉइंट जस्ट अबव दा हाइपो सेंटर ओन दा सर्फेस आफ अफ आर्थ इस काल एपी सेंटर ठीक है यह अगरे क्या दा हुजुगा फिप्ट दा अंसर ठीक है एंड़ नेक्स्ट देखने आपना हुन किड़ा क्वेशन है गा शिक्त कोश्ट है हां जी बच्चे ओ अपना जड़ा की सिक्स्ट कोश्ट भी है गाया वाट इस पैंडेमिक नीम टू पैंडेमिक्स ठीक है यह वी से स्क्सक्राइब तो सी आपने पएज नंबर पिआज नंबर 153 डैते बहि towards 10 एक लिए से लिख्याовать है पैंडेमिक नीचे लिख्या होया सब नीचे दे प हमें हमें फ्श्यैड पेंडेमिक तो सब्पहला नीचे लखो है प्लू कलर दी यह पर ए 늦िश्य स्वावरा फिंडे area of many next many country and cases death of million pupils ठीक है यह लिखांगे आपा इस दा चिड़ा की 6 दा आंसर एंड अगला आपा क्वेशन देख लने हैं हम जी पहर बच्छी होता हम आपा 6 लिखना है सब्सक्राइब पहला पैला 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 पैल्डेमिक हो जुगा प्लेग एंड नेक्स्ट हो जुगा कोरोना वाइरस ठीक है जिसने आप लिखेंगे कोविट-19 ब्रकेट विच पाप ठीक है नेक्स्ट देख देहां क्वेशन नंबर 7 अपना वाट इस एपि एल यू ए ठीक है जी एड़ी एपिडेमिक दी डेफिनेशन जेड़ी है यह तहांनों लिखाई होई है पेस नबर बान फिफ्टीनाइं से गा बुजित हो चैप्टर स्टार्ट हना या वान फिफ्टी थी फान फिफ्टी थी ठीक है ओ देविच आप फिर्स्ट कोशन शॉ कंस्ट्रक्शन ठीक है अपां गोडलीफ दे लेक्ट्रोस्कोप देड़ी की डियाग्राम रानी ही ते एड़ी की खनी है कंस्ट्रक्शन सो अपां इस नूवी तो लाके चाल देयां पेज नमबर 157 ते चलो तुसी जी 157 ने कालना है तुसी बुक कदा आपनें दा लाके च लेक्रोस्कोप कंस्ट्रक्शन एंड वरकिंग ठीक है अपां शूरू करांगे अगोड लीफ एलेक्रोस्कोप कंसिस्ट ऑफ ग्लास पैल जार विद बुडन वेस्ट अ मैटल वायर हैंग्स फॉम अ मैटल प्लेट विद वायर इंसाइड दे लेक्रोस्कोप दालीव मेड अफ मैटल्स आर फिटर्ड एट दा एंड ओफ वायर ठीक है इता कवधी चंस्ट्रक्शन लिख लिए आपां चंस्ट्रक्शन लिखां तो बाच अपकने की करना आप डाइग्राम बढ़ा मांगे हावाली लेबल डाइग्राम है इस थी ठीक है यह वाली टिक किती होई मैं इस डाइग्राम ते ने तुसी कंस्ट्रक्शन लिखां तो बाच मांगे ठीक है इस तो पैर न तुसी डाइग्राम बढ़ा लिखें जूंप फिर कंस्रक्शन लिखें ठीक है क्वश्टव मैं बढ़ा छी इधा हो यह सालों भी पहला डाइग्राम और फिर शाल देना तर तो प्यारे बच्चो नेक्स्ट कोशन अपना है गा राइट एनी थ्री सेफ्टी मेजर्स डूरिंग लाइटनिंग ठीक है थ्री सेफ्टी मेजर्स लिखने ने लाइटनिंग दे दरान जो तह बिजली पह रही हुं दीगा है ति इसले तुसी चलो जी पीज नंबर अपने ब 159 ते नहीं 158 ते लाइटनिंग अला टॉपिक है तहां चलो चल दें 158 पेज नंबर ते हां जी पहरे बच्चे ओ आप आ गए हैं 158 पीज ते तह सब तो नीचे पॉइंट है गाया इफ यू आ निया दा थिक फॉरेस्ट टेक शाल्टर अंडर दा शॉट्टर ट्री ठीक ह यू पॉइंट नंबर पालो ते न नेक्स्ट दे उपर है गाया हां जी अगे नाई सब्सक्राइब ते सेकिंड पॉइंट दे लिखूंगे नेवर स्टेंड ओन एन एवल्यूएटर प्लेस बट चूज अ डीप और शैलो प्लेस ठीक है एंड फर्स्ट पैस लिखूंगे नेवर यूजा नंब्रेला ड्यूरिंग लाइटनिंग ठीक है ओके जी ताहिए भी कॉश्ट दे सब्सक्राइब कंप्लीट एंड नेक्स्ट आप देख देया अपना टैंथ कॉश्चन उसे विच की है जी सो चल देया टैंथ कॉश्चन वाल हां जी नेक्स्ट कॉश्चन देविच्छाएगा हाव डस सिज्मोग्राफ वर्क ठीक है एसवच अपता सनाया जी सिज्मोग्राफ जिड़ा हैगा उकी में वर्क कर दाया ताह इस दिलिए असी चलांगे आपने बुक दे पिएज नबर 159 दे रते हां जी बच्चियो 159 प 5 लेन चार्ठिक छी 밀ी देडा यह ही अंनथ олж स्टार्ट कना दा इंस्टूमेंट न तो लिख श्क्राफ में लिख सीज्मोग्राफ फितें में सबस् Noch डालेक नहीं हो एम स्पेस काट उंध तो इस सलेख 220 इंस्टूमंत सेज्मोग्राफ उढस और्श औरफ के तो moves on the graph paper wrapped on a roller which records the seismic waves ठीक है यह हो गया seismograph the work ठीक है and next question आपा देख देख दें अपना 11th question विच की है जी हम जी पहरे बच्चे हो तानम 11th question दे लई तुसी आऊंगे पेज नमबर 163 ते आना है dense or very tall buildings should not be constructed near tectonics ठीक है अभी लिख लो और over the function of plate tectonics next second point आपा लिखांगे था cupboards and shelves should be fixed to the wall so they may not fall by jerks earthquake ठीक है next water heaters wall clocks photo frames wall hangings should be next which should be properly tied next fourth विच लिखांगे firefighting system must be fitted in tall buildings ठीक है यह हो जुगा अपना 11th question and 12th question है हम जी प्यारे बच्चों 12th question दे लई आपां चलांगे आपां 12th question दे बास्ते page number 156 दे ते आपा डाइग्राम बना नहीं आजी lightning conductor दी ते बढ़ें explain करना है ठीक है ते 1586 नंबर ते 156 नंबर ते चलांगे so let's go हां जी प्यारे बच्चों ता आपा गए हां 156 पेस नंबर ते इस देच आपा 12.4.3 देवेच लिख्या lightning conductor ठीक है इस प्यारे देच फर्स तो शूरा करांगे lightning conductor is a device use tall building it is in shape the of metallic trident threshold connector to the earth through a copper wire during lightning the charge flow to the earth through this wire and building is saved from damage ठीक है यह होदी देडे की constructions होगी वोदा work and next देच आपा डाइग्राम बना है लेबल डाइग्राम lightning conductor दी ता आप टिक कीती होई डाइग्राम डिया लिख्या होया so आप आपा आवाली डाइग्राम बनावांगे बुक तो देखके ओके इस वन डाइग्राम ठीक है ते इस ते दिन आड़ी साथ डा जिड़ा इस वीडियो कंप्लीट होंदी है ते वीडियो चंगी लगी ते इसनों लाइक कर दो अपने फ्रेंड्स में जुरूर शेयर करो ते मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना पूल ल देंग लिड़ी विड़िवेच तिल दन गुरूर भी हवा नाइस दे